Hello and welcome friends, welcome to our YouTube channel. तो कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स? आज के वीडियो में मैं आप लोगों को सिखाने वाली हूं कि biodata कैसे लिखते हैं और करेक्ट फॉर्मेट में biodata कैसे लिखते हैं। तो प्लीज़ आज का ये जो वीडियो है बिल्कुल आप लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन बजा दीजिएगा और इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, कहीं पे भी आप कॉलेज के लिए जा रहे होते हो, एडमिशन के लिए या जॉब इंटरव्यू के लिए जा रहे होते हो, biodata सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। आज के वीडियो में मैं आपको सिखाने वाली हूँ biodata कैसे लिखते हैं। तो सबसे पहले आपको लिखना होगा आपका नाम। यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है। जैसे कि आपका नाम है अनुष्का सिन्हा, ठीक है, आपका नाम है अनुष्का सिन्हा, तो आप अपना पूरा नाम यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है, अनुष्का सिन्हा, ठीक है, पूरा नाम आपको यहाँ पे लिखना है। अगर आपका नाम केवल अनुष्का सिन्हा है तो आप केवल वही लिखेंगे। अगर आपका नाम इससे ज़्यादा है तो आपको वो पूरा लिखना है, ठीक है। उसके बाद आपको आपके फादर का नाम लिखना है, ठीक है, आपके फादर का भी पूरा नाम यहाँ पे लिखना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है, तो आपको यहाँ पे आपके डेट ऑफ बर्थ का लिखना है। जैसे कि आपका बर्थ है टेंथ ऑफ जनवरी का, ठीक है, तो आपको आपका बर्थ यहाँ पे पूरा लिखना पड़ेगा। तो ऐसे आप नहीं लिख सकते हो टेन वन टू थाउजेंड वन, इस तरीके से अगर आप लिखोगे तो ये गलत हो जाएगा। आपको लिखना कैसे है, टेंथ जनवरी, जनवरी आप पूरा लिखोगे, उसके बाद 2001 या जो भी ईयर है, ठीक है, इस तरीके से आपको लिखना है डेट ऑफ बर्थ। उसके बाद आता है एड्रेस। तो आपका एड्रेस, रेसिडेंस एड्रेस जो आपका है, जहाँ पे आप रहते हो, वो आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। क्लियर है। उसके बाद एज, अब आपकी एज कितनी है वो आप यहाँ पे लिखेंगे, आप कितने साल के हो, कितनी एज है आपकी, ठीक है। कॉन्टैक्ट नंबर, आपको अपना मोबाइल नंबर लिखना है या ऐसा नंबर देना है जिससे कि आपसे कॉन्टैक्ट किया जा सके, ठीक है, तो वो आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। उसके बाद आपको लिखना है नेशनैलिटी। तो नेशनैलिटी आपका जो भी है, इंडियन है, पाकिस्तानी है, बांग्लादेशी है, जो भी है आपका नेशनैलिटी, वो आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। उसके बाद आता है आपका मार्शल स्टेटस। तो मार्शल स्टेटस होता है कि आप सिंगल हैं, मैरिड हैं, विडोड हैं, डिवोर्स्ड हैं, क्या हैं आप, तो अब वो आपको यहाँ पे लिखना है। तो अगर आप जा रहे हो कॉलेज की इंटरव्यू के लिए, एडमिशन के लिए, या जा रहे हो जॉब की इंटरव्यू के लिए, तो अगर आपकी शादी नहीं हुई है तो आप लिखोगे I am single, ठीक है। इन केस कि अगर आपकी शादी हो चुकी है तो आपको लिखना होगा I am married. Clear है, ये आपको लिखना है मार्शल स्टेटस में। अब आपका आता है कि क्वालिफिकेशन, तो क्वालिफिकेशन आपका कितना है, ठीक है। तो क्वालिफिकेशन आप जॉब के लिए अगर जा रहे हो तो ही आपको आपसे क्वालिफिकेशन पूछा जा रहा है, तो आपका क्वालिफिकेशन जो भी है कि आपने ट्वेल्थ कौन से सब्जेक्ट से पास किया है, फिर आपने ग्रेजुएशन कौन से सब्जेक्ट से पास किया है, वो सब चीज़ आपको यहाँ पे क्वालिफिकेशन में मेंशन करना होगा।
ठीक है। उसके बाद आता है name of examination, name of board और नेम ऑफ इंस्टीट्यूट, फिर पासिंग ईयर और परसेंटेज। इस तरीके का आपको टेबल बनाना पड़ेगा। ये देख सकते हैं, पहले में आपको बनाना पड़ेगा टेबल में नेम ऑफ एग्जामिनेशन, दूसरे में नेम ऑफ बोर्ड, तीसरे में है नेम ऑफ इंस्टीट्यूशन और चौथे में है नीचे में पासिंग ईयर और परसेंटेज। तो इस तरीके से आपको पांच टेबल बनाना पड़ेगा। उसके बाद आपका जो भी एग्जामिनेशन हुआ है वो आप यहाँ पे लिखेंगे एग्जामिनेशन का। उसके बाद कौन सा बोर्ड था आपका, सीबीएसई बोर्ड था, आईसीएसई बोर्ड था, बिहार बोर्ड था, एनआईओएस बोर्ड था, जो भी बोर्ड था वो आपको यहाँ पे लिखना है। उसके बाद आपको लिखना है नेम ऑफ इंस्टीट्यूशन, आपने कौन से इंस्टीट्यूशन से ये एग्जामिनेशन दिया है, ये जो बोर्ड जो है वो कौन से इंस्टीट्यूशन को रिप्रेजेंट करता है, तो आपको अपने इंस्टीट्यूशन को यहाँ पे नाम लिखना पड़ेगा। उसके बाद आपको ने आपने कौन से ईयर में वो एग्जामिनेशन क्रैक किया है, कौन से ईयर में उस एग्ज़ाम को पास किया है, वो ईयर आपको यहाँ पे लिखना होगा। फिर आपको परसेंटेज कितना आया है उस एग्जामिनेशन में, आपको उतना परसेंटेज लिखना पड़ेगा। इनकेस अगर आपको 89% आया है तो 89% यहाँ पे आप लिखेंगे, तो वो परसेंटेज आपको यहाँ पे लिखना है। उसके बाद आपको लिखना है वर्क एक्सपीरियंस। तो वर्क एक्सपीरियंस की मतलब अगर आप फ्रेशर हो तो वो आपको वर्क एक्सपीरियंस आपको लिखना पड़ेगा कि मैंने अभी केवल अपना एजुकेशन ही पूरा किया है, मैं अभी जॉब ढूंढ रहा हूँ। इन केस कि अगर आप फ्रेशर नहीं हो, आप जॉब कर रहे हो, तो आपको लिखना है कि मैंने यहाँ यहाँ काम किया है, मैंने बहुत जगह काम किया है, तीन चार जगह काम किया है, और वो पूरे डिटेल में होना चाहिए। It should be written from latest to oldest along with the, ठीक है। तो ये आपको पूरा लिखना पड़ेगा कि आपको कि, कितने जगह आपने काम किया है, कहाँ काम किया है, कैसा एनवायरनमेंट था, वो सब आपको यहाँ पे मेंशन करना है। वर्क एक्सपीरियंस आपको यहाँ पे लिखना है। उसके बाद आपको यहाँ पे वर्क ड्यूरेशन लिखना है कि कितने साल तक आपने काम किया था। आपने दो साल काम किया है तो दो साल लिखेंगे, चार साल काम किया तो चार साल लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे लिखना है अचीवमेंट। अब अचीवमेंट क्या होता है, आपको वहाँ पे अचीवमेंट क्या क्या है, ठीक है, तो वो आप अपना यहाँ पे अचीवमेंट लिख देंगे। उसके बाद आता है, उसके बाद आता है लैंग्वेज नोन, ठीक है। तो आपको ने आपने कितना कितना लैंग्वेज आता है आप वो लिखोगे। इंग्लिश आता है, हिंदी आता है, भोजपुरी आता है, भोजपुरी नहीं तो आपको जो भी भाषा आता है आप यहाँ पे मेंशन कर देंगे। उसके बाद स्किल्स, आपका स्किल क्या है, ठीक है, आपकी स्किल्स क्या कहती हैं वो आपको यहाँ पे मेंशन करना है। उसके बाद आपको लिखना है वीकनेस, आपकी कमज़ोरी क्या है। जैसे कि कुछ लोगों का वीकनेस होता है कि वो बहुत ही ज़्यादा मतलब इरिटेट हो जाते हैं, गुस्सा हो जाते हैं, वो सब लिखना पड़ेगा। लेकिन ऐसा चीज़ मत लिखिएगा क्योंकि मतलब इम्प्रेशन अच्छा नहीं पड़ेगा। तो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो वीकनेस में, जैसे कि आपको आइसक्रीम देखते ही बहुत अच्छा लगता है, वो सब चीज़ आप लिख सकते हो। उसके बाद आप लिख सकते हो यहाँ पे आपसे आपने लिखना है हॉबीज़। तो आपकी हॉबीज़ कितनी हैं, क्या-क्या हॉबीज़ है, डांसिंग है, सिंगिंग है, गार्डनिंग है, फिर जो भी आपका हॉबी है आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे लिखना है रेफरेंस, कि आपका रेफरेंस क्या है। उसके बाद फिर आपको यहाँ पे डिक्लेरेशन लिखना है, फिर यहाँ पे डेट हो जाएगा कि किस तारीख को आप ये biodata लिख रहे हो। अब डेट यहाँ पे जब आया है तो आपको मैं बता ही देती हूँ, आपको जिस तारीख को biodata लिख रहे हो उस तारीख का ही यहाँ पे डेट मेंशन करोगे, ठीक है। उस, उसके बाद प्लेस, कौन से प्लेस पे आप लिख रहे हो वो, उसके बाद फिर यहाँ पे आपको अपना साइन कर देना है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में मैंने आप लोगों को पढ़ाया है कि biodata कैसे लिखते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। biodata का जो वीडियो जो है कि मतलब क्वेश्चन के साथ जो आंसर है, biodata का जो सैम्पल है वो भी मैं जल्दी ही अपलोड करूँगी। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन बजा दीजिएगा। और अगर आपको ये biodata का अच्छा लगा है वीडियो तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम, नमस्कार।